बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। आज जो ड्राइंग की एक्टिविटी है, ये सेवन एट्थ क्लास के बच्चों के लिए स्टिल लाइफ मैंने आपको लास्ट वीक कराई थी। अब स्टिल लाइफ पे हम थोड़ा सा ट्विस्ट लाते हैं। ट्विस्ट मतलब आ, ये आज जो हम स्टिल लाइफ बना रहे हैं, मैंने एक सिंपल बॉटल ली है, आप भी इसी तरह की बना सकते हैं या कोई और भी बना सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट देखिए हम कैसे ला सकते हैं। ये अभी क्या है, टू डी इफेक्ट है यहाँ तक। अब मैंने जो ये किया यहाँ से, ये आपका आ गया थ्री डी इफेक्ट, ठीक है, जिसके हमें लंबाई, चौड़ाई और उसकी मोटाई दिखती है, ठीक है। ये हो गई हमारी थ्री डी इफेक्ट के साथ बॉटल। बट अब हमें इसे कलर भी करना है और बहुत ईजी। आप ये लाइंस देख रहे होंगे जो मैंने ड्रॉ की हैं, ये लाइंस जो ड्रॉ की हैं, स्ट्रेट लाइंस ड्रॉ की हैं बॉटल के पीछे, ठीक है। आपको पूरे पेज पे ऐसे जैसे आपकी हिंदी की कॉपी में लाइन होती है ऐसे लाइन ड्रॉ करनी है। और फिर उसके बाद हर लाइन इस, अब हमें इस बॉटल को थ्री डी इफेक्ट देना है। थ्री डी इफेक्ट के लिए जैसे हमने यहाँ से शुरू किया कि ये लाइन जो इसको टच करती है बॉटल को, तो इधर से इधर हमने इसको ढक्कन की शेप में, ठीक है, जो शेप हमारी बॉटल के ढक्कन की होगी उस शेप में हमने इसे टर्न कर दिया है, लाइन को टर्न कर दिया। अब ये देखिए मैंने इसकी जो बॉटल की ढक्कन है उसकी कैप की बना ली है। अब आती है यहाँ की बॉटल की बारी, ठीक है। ये मैं आपको एक लाइन करके दिखाती हूँ। यहाँ से ये पॉइंट पे ख़त्म होती है लाइन और यहाँ इधर ये, तो हमें यहाँ से यहाँ तक, तो ये देखिए जैसे ये मैंने एक लाइन ड्रॉ की, ऐसे ही आप सेकंड लाइन ये यहाँ से लेके और यहाँ तक, और ये भी हम टर्न करते हुए बॉटल की शेप में टर्न करते हुए इस लाइन को ड्रॉ करेंगे। ये लाइन ड्रॉ कर दी, ऐसे ही हम थर्ड लाइन, तो ये इवन गैप पे होंगी, ये देखिए, ठीक है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा टर्न करते हुए कि आपकी बॉटल की जो गोलाई है उसको दिखाए, और ऐसे ही करके मुझे ये जो सारी लाइन है इन लाइंस को ड्रॉ करना है। चलिए करते हैं, मैं भी करती हूँ, जाओ भाई। तो ये देखिए अब कलर की बारी आई तो हम इसमें कलर करेंगे। तो एक एक स्ट्रिप छोड़ के हमें इसमें कलर करना है। एक स्ट्रिप मैं, मैं इसके बॉटल के जो ढक्कन है उसमें ग्रीन कलर करने वाली हूँ। यहाँ तक हम बॉटल की कैप बनाने वाले हैं। तो एक लाइट कलर की स्ट्रिप होगी और डार्क कलर की। तो मैं इसमें ये जो लाइट कलर है वो ब्लैक, ये सॉरी ग्रीन ले रही हूँ, लाइट ग्रीन, और एक कोई भी इसके साथ जो भी मुझे अच्छा लगेगा या आपको जो भी अच्छा लगे वो डार्क कलर आप ले सकते हैं। तो एक एक स्ट्रिप छोड़ के हमें ये कलर फिल करना है। ये देखिए ये मैंने कैप कर दिया है। अब मैं जो नीचे है इस बॉटल में ये दो कलर लेने वाली हूँ, रेड एंड ऑरेंज। आप अपनी पसंद के कोई भी दो कलर ले लीजिए। आप स्केच पेन ले सकते हैं, पेंटिंग कलर ले सकते हैं, पेंसिल कलर, जो भी कलर आपके पास अवेलेबल हो वो करिए, ठीक है। अब मैं इसमें स्टार्ट करती हूँ।
ये देखिए, ऐसे करते हुए आपको ये कंप्लीट करनी है बॉटल। अब मैं इसको कंप्लीट करे दे रही हूँ। आप भी ऐसे ही कोई भी दो कलर ले सकते हैं, लाइट और डार्क। बस ध्यान रखिए कि दोनों कलर, एक कलर लाइट हो एक डार्क हो, कोई भी दो कलर लीजिए। इस तरह से जैसे मैंने ये बैकग्राउंड में ब्लैक एंड वाइट की स्ट्रिप्स की हैं और ये जो कलर स्ट्रिप्स की हैं, जब हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा तो ये बिल्कुल थ्री डी इफेक्ट देता है, क्योंकि बैकग्राउंड बिल्कुल अलग दिखता है और हमारी बॉटल जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है वो बिल्कुल ऊपर आता हुआ दिखता है। तो ऐसे, और ये लाइंस का ज़रूर ध्यान रखना है आपने, क्योंकि पीछे स्ट्रेट लाइंस है और यहाँ पे हमने ऐसे थ्री डी इफेक्ट के साथ लाइंस को लिया है, तो ये बहुत फ़र्क पड़ेगा इसका। जैसे आप इतना ही केवल पार्ट देख रहे होंगे कि इतना पार्ट ही हमारा एक इफ़ेक्ट दिखा रहा है कि वो स्पेस से ऊपर है, है ना, जो बैकग्राउंड है उससे अलग है। और ये कलर इफ़ेक्ट से भी हुआ है और थोड़ा सा जो हमने लाइंस ली हैं, क्योंकि पीछे जो है स्ट्रेट लाइंस हैं और हमारे जो ऑब्जेक्ट है बॉटल है उसमें हमने थोड़ी सी कर्व लाइन ली है। तो ऐसे आपको ये पूरा कंप्लीट करना है। अब बॉटल की जगह कोई और ऑब्जेक्ट भी ले सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही सिंपल ऑब्जेक्ट है, आप सब इसको I hope बना लेंगे। तो आप सबको ये बनाना है और प्लीज़ आपके पास जितना टाइम अब है वो कभी नहीं मिलेगा, तो इसलिए घर में ये काम पूरे करते रहिए, क्योंकि जैसे ही री स्कूल आपके रीओपन होंगे तो ये सारी एक्टिविटीज़ आपकी चेक होंगी एंड ग्राउंड जो आपकी ग्रेड्स हैं फर्स्ट पीरियोडिकल के और जो भी, वो इसी के आधार पे होगा। तो इसलिए ये मत सोचिए कि कर लेंगे बाद में कर लेंगे, इतना समय कभी नहीं मिलने वाला। तो ये काम आपको करना ही करना है। Thank you.